हेलो स्टूडेंट, आज आप लोग जो है नरेशन में इम्परेटिव सेंटेंस के पार्ट टू को देखने जा रहे हैं। पहले आपको इम्परेटिव सेंटेंस का पार्ट वन हम बताए थे, अब जो है आज इम्परेटिव सेंटेंस पार्ट टू को समझाने जा रहे हैं, कैसे आप बदलेंगे। देखिए, कभी-कभी क्या होता है कि इम्परेटिव सेंटेंस के कुछ वाक्य ऐसे होते हैं जो देखने से इंट्रोगेटिव जैसे लगते हैं। जैसे जो वाक्य उड से, शुड से, कुड से प्रारंभ होता है तो देखने से वो इंट्रोगेटिव जैसे जैसा लगता है, लेकिन वह इम्परेटिव का भाव देता है। तो इसके लिए मैं एक नोट्स बनाया हूँ आपके लोगों के लिए कि जो वाक्य वुड, शुड, कुड, माइट से प्रारंभ होता है वह इम्परेटिव का भाव प्रदर्शित करता है, जबकि देखने में इंट्रोगेटिव लगता है। तो ऐसे सेंटेंस को आप कैसे बदलेंगे, इसके लिए एक रूल है। इनडायरेक्ट में बदलते समय सैड को यानी रिपोर्टिंग वर्ब को भाव के अनुसार रिक्वेस्टेड, ऑफर्ड या इनवाइटेड में बदलकर रिपोर्टेड स्पीच के वाक्य की क्रिया को बदल माने बदलकर और वाक्य की क्रिया से पहले जो रिपोर्टेड स्पीच का जो क्रिया होता है उस वाक्य से पहले टू लगाकर जोड़ दिया जाता है। जैसे माने इनडायरेक्ट में बदलते समय जो रिपोर्टिंग वर्ब सैड है, सैड को भाव के अनुसार रिक्वेस्टेड, ऑफर्ड, इनवाइटेड में बदलकर रिपोर्टेड स्पीच के वाक्य को क्रिया से पहले टू जोड़कर टू लगाकर जोड़ दिया जाता है तथा प्रोनाउन का परिवर्तन नियमानुसार किया जाता है तथा क्रिया से पहले आने वाले शब्द को हटा दिया जाता है। गाइस, इसमें हम आपको बताना ये चाह रहे हैं कि यदि रिपोर्टेड स्पीच का वाक्य वुड शुड से प्रारंभ होता है तो रिपोर्टिंग वर्ब सैड को भाव के आधार पर बदल करके आप जो है टू से क्रिया द्वारा क्रिया से पहले टू लगा करके रिपोर्टेड स्पीच के वाक्य को जोड़ देंगे और क्रिया से पहले आने वाले जो शब्द होंगे उनको हटा देंगे। जैसे आप एग्जाम्पल से देखिए, he said would you please give me your pen. तो यहाँ आप देख रहे हैं कि गिव आपका वर्ब है, इसके पहले वुड यू प्लीज शब्द आया है, तो हम सैड को रिक्वेस्टेड में चेंज करेंगे भाव के आधार पर, क्योंकि ये सेंटेंस भाव जो है वो रिक्वेस्टेड का भाव दे रहा है। Would you please give me a your pen, क्या आप अपना कलम कृपया देंगे। तो भाव जो है आपका रिक्वेस्ट का है, तो सैड को हम यहाँ रिक्वेस्टेड में चेंज कर दिए। उसके बाद वुड यू प्लीज शब्द को हटा देंगे, ये शब्द हट जाएगा। उसके बाद गिव से पहले टू लगा देंगे, तो टू गिव हिम, और यहाँ जो योर आया है यहाँ पर हम मी मान लिए हैं तो मी के अनुसार जो है माई हो गया, अगर हिम मानते तो यहाँ पर हिज हो जाता। लेकिन जब आपका रिपोर्ट रिपोर्टिंग वर्ब का सब्जेक्ट जो है सिंगुलर हो तो इसको प्लूरल मानना चाहिए। इस आधार पर हमने सैड को रिक्वेस्टेड में चेंज किया, he requested to give him my pen.
तो आप समझ गए होंगे कि यदि रिपोर्टेड स्पीच का वाक्य वुड से प्रारंभ होता है तो हम रिपोर्टिंग वर्ब सैड को भाव के आधार पर बदल करके वुड you please यानी क्रिया से पहले आने वाले जितने शब्द होंगे इनको हटा करके इनको इम्परेटिव बना लेंगे। तो he requested to give him my pen. अब दूसरा देखिए, he said could I use your pen. तो यहाँ पर देख रहे हैं कि क्रिया क्या है, यूज है। तो सैड को रिक्वेस्टेड में चेंज कर दिए, अब could I को हटा देंगे, अब टू से वाक्य को जोड़ देंगे। तो ही रिक्वेस्टेड टू यूज, अब यहाँ योर है तो इसको मी मान लिए तो इसके अनुसार माई लगा दिए, तो he requested to use my pen. यानी आपको बताने का अभिप्राय यह है कि वर्ब से रिपोर्टेड स्पीच में जो वर्ब आया रहता है उसके पहले का जो भी शब्द रहता है उसको हटा दिया जाता है और टू से वाक्य को जोड़ दिया जाता है, सैड को भाव के आधार पर चेंज करके। इसी तरह से गाइस देखेंगे कि she said would you like a sandwich. अब यहाँ पर जो है वुड you like शब्द आया हुआ है तो ये भाव एक ही में है, तो सैड को हमने ऑफर्ड कर दिया, ऑफर्ड बदल दिया, तो सी ऑफर्ड, यहाँ पर मी शब्द अपने से जोड़ लिया कि वो मुझसे कहता है, तो she offered me a sandwich, या चाहे तो ऐसे भी जोड़ सकते हैं सी ऑफर्ड, उसके बाद वुड you समाप्त कर देंगे टू लाइक ए सैंडविच, ऐसे भी आप जोड़ सकते हैं। तो गाइज आप इसको समझ गए होंगे। अब मैं आपको लेट से बनने वाले जो वाक्य होते हैं इम्परेटिव सेंटेंस में, उनको इनडायरेक्ट में कैसे बदला जाता है अब उसके बारे में बताने जा रहे हैं। देखिए, लेट वाले वाक्यों को बदलने का नियम। यदि रिपोर्टेड स्पीच लेट से प्रारंभ होता है तो अगर वह वाक्य रिक्वेस्ट का भाव दे रहा है तो सैड को रिक्वेस्टेड में चेंज कर देते हैं और टू से रिपोर्टेड स्पीच के वाक्य को जोड़ देते हैं और जो प्रोनाउन का परिवर्तन होता है नियमानुसार करते हैं। जैसे he said let me go home, मुझे घर जाने दो, तो यह कैसा रिक्वेस्ट का भाव दे रहा है, तो सैड को हमने रिक्वेस्टेड में चेंज कर दिया और टू से वाक्य को जोड़ दिया, टू let him. अब मी को ही के आधार पर बदलेंगे तो यहाँ हिम हो जाएगा, तो to let him go home. तो गाइज आप समझ गए होंगे। एक चीज़ इसमें और ध्यान देने की बात है, यदि लेट वाला वाक्य यानी रिपोर्टेड स्पीच का वाक्य अगर लेट से प्रारंभ हो और वह अगर आर्डर का भाव दिखाता हो तो ऐसी स्थिति में क्या करते हैं कि सैड को हम आर्डर में चेंज कर देते हैं। यहाँ देखिए चेंज किए हैं। उसके बाद लेट को हटा करके दैट लिखते हैं, दैट के बाद कर्ता प्लस शुड से फिर शेष वाक्य को जोड़ा जाता है। जैसे the king said let the man be set free, आदमी को स्वतंत्र कर दिया जाए, ये आदेशात्मक हो गया। तो यहाँ पर सेड को हम आर्डर में चेंज करेंगे, the king ordered, फिर दैट, फिर उसके बाद लेट को हटा देंगे The man, अब उसके बाद लेट के लिए यहाँ शुड का प्रयोग कर दिया जाएगा। The king order that the man should be set free. तो यानी लेट से बनने वाले जो वाक्य होते हैं दो प्रकार के होते हैं, एक रिक्वेस्ट का भाव देता है, एक आर्डर का भाव देता है। अगर रिक्वेस्ट का भाव दे रहा है तो सेड को रिक्वेस्टेड में चेंज करके टू से रिपोर्टेड स्पीच के वाक्य को जोड़ देंगे। यदि लेट वाला वाक्य आर्डर का भाव दे रहा है तो सेड को आर्डर में चेंज करके लेट के स्थान पर दैट का प्रयोग करेंगे, उसके बाद जो सब्जेक्ट रहेगा उसको लिखेंगे, फिर शुड का प्रयोग करते हुए शेष वाक्यों को लिख दिया जाता है। तो गाइज आप इसको समझ गए होंगे। इसी तरह से लेटस से अगर कोई वाक्य प्रारंभ हो रहा है, यानी रिपोर्टेड स्पीच का वाक्य अगर लेटस से प्रारंभ हो रहा है तो रिपोर्टिंग वर्ब को दो तरीके से चेंज किया जाता है, एक प्रपोज्ड में और दूसरा सजेस्टेड में। यदि अगर ऑब्जेक्ट दिया है तो प्रपोज टू का प्रयोग करेंगे या सजेस्टेड टू का प्रयोग करेंगे। अगर ऑब्जेक्ट नहीं दिया है तो सीधे सजेस्टेड लिखेंगे या प्रपोज्ड लिखेंगे। और लेटस के स्थान पर दैट दे शुड का प्रयोग या दैट वी शुड का प्रयोग कर दिया जाता है। दैट दे शुड का प्रयोग कब करेंगे? जब रिपोर्टिंग वर्ब का सब्जेक्ट सिंगुलर होगा तो दैट दे शुड का प्रयोग कर देंगे। यदि रिपोर्टिंग वर्ब का जो है सब्जेक्ट अगर प्लूरल होगा तो दैट वी शुड में बदल देंगे। जैसे एग्जाम्पल से आप देख सकते हैं, यहाँ लिखा है he said let us play a match, चलो हम लोग एक क्रिकेट खेलें या एक मैच खेलें। तो यहाँ पर प्रपोजल का भाव हो रहा है तो सैड को हम प्रपोज में चेंज कर दिए, he proposed that they should, यानी लेटस के स्थान पर दैट दे शुड का प्रयोग हो गया, उसके बाद सेंटेंस को जोड़ दिया गया that they should play a match. इसी तरह से अगर लेटस वाले वाक्य से हमको सजेशन का भाव महसूस हो रहा है तो हम सैड को सजेस्टेड बदल देंगे। जैसे I said let us go to some holy place, यहाँ पर जो है कह रहा है कि चलो हम लोग किसी पवित्र स्थान पर चलें, तो ये सुझाव दे रहा है, तो सैड को हम सजेस्टेड में चेंज कर देंगे। I suggested that we should, यहाँ वी क्यों लग गया, उसमें दे लगा है, इसमें वी क्यों लगा, क्योंकि आपके रिपोर्टिंग वर्ब का सब्जेक्ट जो है ये प्लूरल है, यानी फर्स्ट पर्सन का है। आपको ये समझना है यदि रिपोर्टिंग वर्ब का सब्जेक्ट सिंगुलर होगा तो हमको दैट दे शुड लगाना होगा। यदि रिपोर्टिंग वर्ब का सब्जेक्ट अगर फर्स्ट पर्सन में है तो दैट वी शुड का प्रयोग करना होगा। जैसे आप देख सकते हैं कि I suggested that we should go to some holy places. तो गाइज आपको समझ में आ गया होगा कि यदि कोई वाक्य लेटस से प्रारंभ होता है तो सैड को प्रपोज्ड या सजेस्टेड में बदलेंगे। अगर वो प्रपोजल का भाव दे रहा है तो प्रपोज्ड में, अन्यथा अगर सुझाव का भाव दे रहा है तो सजेस्टेड में।
और दैट दे शुड का प्रयोग आप कर सकते हैं, लेकिन रिपोर्टिंग वर्ब अगर फ़र्स्ट पर्सन में है, आई वी में है, तो हमेशा दैट वी शुड में चेंज करते हैं। गाइज आपको समझ में आ गया होगा। इसी तरह से यदि रिपोर्टेड स्पीच स्पीच के वाक्य में लेट देयर बी शब्द आया हो, लेट देयर बी, तो सैड को क्या करते हैं, रिक्वेस्टेड में चेंज करते हैं, इसको रिक्वेस्टेड में चेंज कर देंगे और लेट देयर बी के स्थान पर दैट देयर शुड बी का प्रयोग कर देंगे। दैट देयर शुड बी करके जो सेंटेंस रहता है रिपोर्टेड स्पीच का, उसको लिख दिया जाता है। देखिए, he said let there be no inquiry into my case. यहाँ क्या लिखा गया, he requested that there should be no inquiry into his case. जो माई है वही के अनुसार हिज में बदल गया। तो गाइज आप कम इस जो है वीडियो को दो तीन बार देखें और एक एक पार्ट को समझने का प्रयास करें तो आपको पूरी बात समझ में आ गई, आ जाएगी। और यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो इसको आप लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। फर्स्ट वीडियो में मैंने रिपोर्टिंग वर्ब इम्परेटिव सेंटेंस के बारे में समझाया कि इम्परेटिव सेंटेंस जो है किस तरह से होते हैं, कौन होते हैं, किसको हम इम्परेटिव इम्परेटिव सेंटेंस कहते हैं। तो आप जानते हैं कि जो सेंटेंस वर्ब के फर्स्ट फॉर्म से डू नॉट से प्लीज से शुरू होता है उसको हम लोग इम्परेटिव सेंटेंस कहते हैं। उसको बदलने का नियम आपको बताया गया था कि रिपोर्टिंग वर्ब को भाव के अनुसार आर्डर्ड इत्यादि में बदल करके टू से वाक्य जोड़ दिया जाता है। और इसमें एक चीज़ और बताया गया कि यदि लेट से कोई वाक्य प्रारंभ होता है तो आपको समझना चाहिए कि लेट वाले से अगर विनम्रता की भाव हो रही है तो सैड को रिक्वेस्टेड में चेंज करके टू से वाक्य को जोड़ देंगे। यदि लेट वाले सेंटेंस से अगर आर्डर का भाव हो रहा है तो सैड को आर्डर में चेंज करके लेट को हटा देते हैं, फिर दैट से सेंटेंस को जोड़ते हैं, बीच में शुड का प्रयोग कर देते हैं क्रिया से पहले। इसी तरह से लेटेस्ट से जो वाक्य बने हुए हैं इनको दो तरीके से चेंज किया जाता है। अगर प्रपोजल का भाव दे रहा है तो प्रपोज्ड में, सजेशन का भाव दे रहा है तो सैड को सजेस्टेड में चेंज करके दैट दे शुड या दैट वी शुड का प्रयोग करेंगे। दैट दे शुड का प्रयोग जो है लेटेस्ट के स्थान पर किया जाता है। जब आपकी रिपोर्टिंग वर्ब, आपके रिपोर्ट माने आपका रिपोर्टिंग वर्ब जो है का करता, यदि रिपोर्टिंग वर्ब का सब्जेक्ट सिंगुलर होगा तो दैट दे शुड में परिवर्तित होगा, यदि फर्स्ट पर्सन में होगा तो दैट वी शुड में परिवर्तित होगा। और किसी भी रिपोर्टेड स्पीच में, रिपोर्टेड स्पीच का जो वाक्य है लेट देयर बी से शुरू हो रहा है तो सैड को आप रिक्वेस्टेड में चेंज करके दैट देयर शुड बी का प्रयोग करके सेंटेंस को जोड़ देंगे। तो आप इसको समझें। अगर ये आपको पसंद आया हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thanks, okay.